हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं KRN Heat Exchanger के आईपीओ के बारे में। ये आईपीओ 25 सितंबर से 27 सितंबर तक ओपन रहने वाला है अप्लाई करने के लिए, और ये आईपीओ कंप्लीट फ्रेश इशू है, कोई भी ऑफर फॉर सेल इसमें नहीं है। बहुत ही अच्छी डिमांड हमें इस आईपीओ में देखने को मिल रही है। तो आज की वीडियो में हम सबसे पहले इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करेंगे, उसके बाद कंपनी के आईपीओ की डिटेल्स, कंपनी क्या बिजनेस करती है, इस इंडस्ट्री में क्या फ्यूचर है, कंपनी के की फाइनेंशियल्स अच्छे डिस्कस करेंगे, और मेरा क्या ओपिनियन रहने वाला है, अप्लाई करना चाहिए नहीं, लिस्टिंग गेन के हिसाब से एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से। लास्ट में इसकी बात करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले अगर हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इसका करंट GMP 230 के अराउंड चल रहा है, यानी हमें इसमें करीब 105% का एस्टिमेटेड लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। यानी पर लॉट के हिसाब से बात करें तो करीब पंद्रह हजार रुपए तक का फायदा देखने को मिल सकता है अंदाजन। GMP तो इसका बहुत ही अच्छा शो कर रहा है, लेकिन ये बाद में चेंज भी हो सकता है। इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं होती है कि ऐसे लिस्ट होगा, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। इस कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करें तो KRN Heat Exchangers and Refrigeration Limited, जैसे इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, ये कंपनी जो है हीट एक्सचेंजर्स मैन्युफैक्चरिंग करने का काम करती है। अब ये हीट एक्सचेंजर क्या होता है, देखिए जैसे हम रेफ्रिजरेटर यूज़ करते हैं, एसी यूज़ करते हैं, तो उसके अंदर भी एक हीट एक्सचेंजर का कंपोनेंट लगा होता है। तो ये कंपनी जो हीट एक्सचेंजर्स प्रोडक्ट बनाती है वो refrigerator industry, air condition industry, इसके साथ साथ जो इंडस्ट्रियल हीटिंग होती है, तो बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज में, पावर प्लांट्स वगैरह में सारा दिन मशीनें यहाँ पे चलती रहती हैं, तो वो गर्म हो जाती हैं, तो उनकी कूलिंग के लिए भी जो हीट एक्सचेंजर्स प्रोडक्ट्स यहाँ पे चाहिए होते हैं वो ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। और ये company fin and tube type heat exchangers की लीडिंग मैन्युफैक्चर है। इस कंपनी के क्लाइंट्स की अगर हम बात करें तो उसमें यहाँ पे बड़े बड़े नाम शामिल हैं, जैसे Daikin, Blue Star, Voltas, Aircon etcetera. अब अगर इस इंडस्ट्री की बात करें तो हीट एक्सचेंजर ये जो इंडस्ट्री है इसने पिछले पाँच साल में टेन परसेंट सी ए जी आर से ग्रो किया है। तो देखिए जैसे जैसे इंडस्ट्री का यहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, तो इसकी जो डिमांड है इसकी वजह से हमें इस इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छी ग्रोथ पहले भी देखने को मिले है और आगे भी देखने को मिल सकती है। चलिए अब क्विकली हम इस आईपीओ की डिटेल्स की बात कर लेते हैं। आईपीओ का प्राइस बैंड यहाँ पे दो सौ नौ से दो सौ बीस रुपए पर शेयर का रखा गया है। टोटल इशू साइज यहाँ पे करीब 342 करोड़ का है, और जैसा मैंने बताया कि ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, कोई भी ऑफर फॉर सेल यहाँ पे नहीं है, यानी आईपीओ का पूरा पैसा यहाँ पे डायरेक्टली कंपनी के पास जाएगा। तो ये चीज मुझे अच्छी लगी। एक लॉट में यहाँ पे करीब 65 शेयर्स रखे गए हैं, यानी आपको करीब चौदह हजार तीन सौ रुपए मिनिमम पे करने पड़ेंगे इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। इस आईपीओ की जो टाइमलाइन होने वाली है उसको आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तीन अक्टूबर को इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी और आप सत्ताईस सितंबर शाम पांच बजे तक इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। इस आईपीओ के इशू ऑब्जेक्टिव की बात करें तो कंपनी जो फ्रेश इशू से पैसा उठाएगी उसको यहाँ पे उसकी जो सब्सिडरी कंपनी है उसमें इन्वेस्ट करेगी एक न्यू मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करने के लिए। चलिए अब कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम असेट्स की बात करें तो वो हमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं। फाइनेंशियल ईयर 24 में कंपनी की टोटल असेट्स हैं 258 करोड़ के आसपास। उसके बाद रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू भी अच्छे हैं, कंसिस्टेंट हमें इसमें भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। फाइनेंशियल ईयर 24 में कंपनी का टोटल रेवेन्यू है 313 करोड़ के आसपास। इसके बाद पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो कंपनी लास्ट थ्री इयर्स में प्रॉफिट में है, और एफ वाई ट्वेंटी टू के मुकाबले अगर हम 23 में देखें तो कंपनी ने यहाँ पे अच्छी ग्रोथ की है करीब three times. F Y twenty two में कंपनी का प्रॉफिट था टेन करोड़ के आसपास और एफ वाई ट्वेंटी थ्री में उन्होंने उसको बढ़ा के कर लिया था थर्टी टू करोड़। उसके बाद अगर हम एफ वाई ट्वेंटी फोर में देखें तो प्रॉफिट बढ़ के हो गया थर्टी नाइन करोड़ के आसपास, मतलब पहले के मुकाबले एफ वाई ट्वेंटी फोर में थोड़ी कम ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन स्टिल यहाँ पे कंपनी अच्छे प्रॉफिट में है।
उसके बाद नेटवर्थ की अगर बात करें तो वो भी कंपनी की ठीक ठाक है। टोटल बोरोइंग्स की अगर हम बात करें तो कंपनी पे यहाँ पे थोड़ा बहुत डेट भी है जो हर साल इंक्रीज भी होता जा रहा है। इसके बाद अगर हम कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की बात करें तो सबसे पहले इसके R O E, return on equity, R O C and R O N W यहाँ पे अच्छे दिखाई दे रहे हैं। 15% के एवरेज मैट्रिक्स से अच्छे खासे ऊपर है। इसके बाद डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो वो है यहाँ पे इसका 0.45। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर किसी कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो 0.5 से यहाँ पे कम है तो वो अच्छा माना जाता है। डेट यहाँ पे इजीली मैनेजेबल होता है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट लगा। उसके बाद पैट मार्जिन की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी यहाँ पे 10% से ऊपर है, तो ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट लगा। कंपनी के पी रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें तो वो है यहाँ पे 24 के आसपास। हालांकि देखिए कंपेयर करने के लिए हमारे पास इसकी कोई भी यहाँ पे पीयर कंपनी लिस्टेड नहीं है। इसका मतलब है कि ये कंपनी अपनी इंडस्ट्री की पहली लिस्टेड कंपनी बनने वाली है। देखिए वैसे जो एक आइडियल पी रेशियो होता है वो 20-25 के आसपास ही माना जाता है, तो इसका उसके आसपास ही है। यानी प्री आईपीओ वैल्यूएशन कंपनी की ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं कह सकते, बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं कह सकते। चलिए अब हम कंक्लूजन की बात कर लेते हैं कि इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। लेकिन उससे पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमें अभी तक टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे आपको इस तरह के IPO and finance related updates मिलते रहते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नाउ मैं अपना ओपिनियन शेयर कर देता हूँ, बट आपको कोई भी डिसीजन यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस लगा के लेना है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है मेरा। सबसे पहले लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं। सबसे पहला पॉजिटिव हमने इसका जीएमपी देखा था, वो बहुत अच्छा चल रहा है, हालांकि बाद में चेंज भी हो सकता है। दूसरा है कंपनी की जो यहाँ पे एंकर लिस्ट है वो भी यहाँ पे ठीक ठाक देखने को मिल रही है। तीसरा हमने देखा कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं वो ओवरऑल हमें अच्छे दिखाई दे रहे हैं और पर्सनली मुझे लगता है कि इस आईपीओ में अच्छी खासी डिमांड यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो फिलहाल की सारी चीज़ें देखते हुए इसमें मुझे अच्छे लिस्टिंग गेन की प्रोबेबिलिटी यानी संभावना देखने को मिल रही है। इसके बाद अगर हम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बात करें तो सबसे पहले पॉजिटिव की बात करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है कंपनी अपने सेक्टर में पहली लिस्टेड कंपनी बनेगी, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। और कंपनी के यहाँ पे बहुत बड़े बड़े क्लाइंट्स भी हैं जैसे Daikin, Blue Star, Voltas etcetera. इसके बाद हमने कंपनी के फाइनेंशियल्स को डिटेल में यहाँ पे समझा तो ओवरऑल जो कंपनी के फाइनेंशियल्स है वो यहाँ पे अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो प्रॉफिट मार्जिन हो, डेट टू इक्विटी रेशियो हो। और तीसरा पॉजिटिव पॉइंट है कि कंपनी यहाँ पे ग्रो करने के लिए स्टेप्स ले रही है। जैसे कंपनी सिर्फ डोमेस्टिक ही नहीं, ग्लोबली भी इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स को यहाँ पे एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया है और अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप कर रहे हैं। तो ये भी मुझे एक पॉजिटिव चीज़ लगी। अब नेगेटिव की बात करें तो एज सच कोई बड़ा नेगेटिव मुझे यहाँ पे नहीं लगा। एक जो मुझे बस थोड़ा सा यहाँ पे नेगेटिव लगता है वो है कंपनी की वैल्यूएशन। देखिए वैल्यूएशन की हमने बात की कि प्री आईपीओ जो इसकी पी रेशियो है वो यहाँ पे 24 के आसपास है और पोस्ट आईपीओ इसका पी रेशियो यहाँ पे और भी ज़्यादा होने वाला है। तो वैल्यूएशन का पॉइंट आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर रहे हो। बाकी डिसीजन आपको अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस लगा के लेना है। लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इस आईपीओ में इंटरेस्टेड रहूंगा, लेकिन लास्ट डे तक देखते हैं कि इसका आगे जीएमपी एंड सब्सक्रिप्शन कैसा रहता है। इसको मैं यहाँ टेलीग्राम पे अपडेट भी करता रहता हूँ, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और डीमेट अकाउंट नहीं है, ओपन कराना चाहते हैं तो Best Demat Account का लिंक भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको इस आईपीओ के बारे में क्या लगता है, आप क्या करने वाले हैं, अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है सुनील, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.